Hello students, welcome to my YouTube channel Shzclasses. तो जैसे आपको पता है कि हम HTET TGT SCIENCE की क्वेश्चन प्रैक्टिस हमने स्टार्ट की हुई है, है ना। तो वहाँ पे हमारी कुछ यूनिट हो चुकी है, नाइन्थ की एक यूनिट रहती है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, इस वाली वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। तो अगर आप पहले उसके जो एनसीईआरटी की जो यूनिट है ना उसको नहीं देख के आए हो तो डायरेक्ट अपने क्वेश्चन पे नहीं आना, क्योंकि आपसे क्वेश्चन नहीं बन पाएंगे। तो पहले आपने यूनिट्स को देख के आना है, उसके बाद आपने क्वेश्चन करने हैं, अदरवाइज आपसे नहीं हो पाएंगे। और उसके बाद देखो बहुत सारे कमेंट ये मिलने को देखने को मिलते हैं क्या सिक्स टू टेन एनएफ है। तो देखो अगर आप अभी तैयारी कर रहे हो, मीन्स अभी स्टार्ट करने वाले हो, तो क्या आप इलेवन ट्वेल्थ है वो डायरेक्ट पढ़ सकते हो? नहीं पढ़ सकते। तो पहले आपने सिक्स टू टेन तो पढ़नी पड़ेगी ना। अगर सिक्स टू टेन पढ़े बिना इलेवन ट्वेल्व करोगे तो वो वैसे भी नहीं हो पाएगी। तो आपने सिक्स टू टेन पहले करो। अगर आपको लगता है कि हाँ हमें पढ़ना है तो आपका जो मेन सब्जेक्ट है ना वो इलेवन ट्वेल्थ का आप पढ़ लेना, तो वहां से आपका हो जाएगा। बाकी फिजिक्स की जो मैराथन है उसमें जो मेन मेन इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे वो मैंने इंक्लूड किए हुए हैं। और केमिस्ट्री की अगर आप देखना चाहते हो तो कम्युनिटी में मैंने उस पीडीएफ का लिंक डाला हुआ है, वहां से आप देख सकते हो। साथ में जो यूनिट हम पीजीटी के लिए करवा रहे हैं आप वो भी देख सकते हो अगर कोई इंटरेस्टेड है। और साथ में जो रिपीटेड टॉपिक है मैंने अपने चैनल पे वो भी करवाए हुए हैं, तो वहां से आप देख सकते हो। बाकी आज का हमारा जो क्वेश्चन प्रैक्टिस का टॉपिक रहेगा वो रहेगा स्ट्रक्चर ऑफ एटम। तो आज वाली वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का हमारा टॉपिक पहले है ये वाली जो यूनिट रहेगी वो है आपकी स्ट्रक्चर ऑफ एटम की। तो यहाँ से अगर ऑप्शन बनते हैं तो मैं बनवाती हूँ, अदरवाइज हम सीधा यहाँ से पढ़ेंगे अब, ठीक है। कि देखो compare the properties of electron, proton and neutron. तो आपने बताना है इलेक्ट्रॉन क्या होगा, प्रोटॉन क्या होगा, न्यूट्रॉन क्या होगा। तो यहाँ से ऑप्शन बनाने का मेरे पास टाइम नहीं बच पाता, तो इसीलिए एक बार वीडियो को पॉज करके अपने अकॉर्डिंग आंसर दे के देख लेना, हो पाता तो अच्छी बात है, अदरवाइज देखो सोल्यूशन देख लेना। एक घंटे की आपकी वीडियो बनेगी, टू एक्स स्पीड में देख लेना, तीस मिनट में हो जाएगी, कम से कम आपका रिवीजन है वो हो जाएगा। इससे ज़्यादा देखो मेरे पास टाइम नहीं बच पाता, जितना हो पाता उतना मैं यहाँ पे करती हूँ। तो क्या है, compare the properties of electron, proton and neutron. तो हमने तीन सब एटॉमिक पार्टिकल देखे थे। पहले बोलते थे कि जो एटम है ना वो इंडिविजिबल है, लेकिन उसके बाद एटम को डिवाइड करके भी वहां से पता चला कि तीन चीजें हैं कि एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है और एक न्यूट्रॉन है। तो इलेक्ट्रॉन देखो, इलेक्ट्रॉन पे हमें क्या पता होता है कि नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, इस पे कोई भी चार्ज है वो नहीं होता न्यूट्रॉन पे। उसके बाद क्या है, देखो नेगेटिव है तो ये किसे अट्रैक्ट करेगा, अट्रैक्ट करेगा ये पॉजिटिव चार्ज को, और ये पॉजिटिव है तो किसे अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट करेगा, और ये अट्रैक्ट भी नहीं करेगा, अब न्यूट्रल है तो। उसके बाद थर्ड पॉइंट ऑफ डिफरेंस अगर आप बनाना चाहते हो, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, उसके बाद थर्ड देखो हमें पता है कि न्यूक्लियस होता है, है ना, एटम होता है हमारा, वहाँ पे एक न्यूक्लियस होता है। तो वहाँ पे क्या होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं कंबाइनली। और यहाँ पे हमारे जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या बता सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या होंगे, आउटसाइड द न्यूक्लियस होंगे, आउटसाइड द न्यूक्लियस। और जो आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होंगे वो क्या होंगे, इनसाइड द न्यूक्लियस। तो यहाँ से हम ये वाली चीज है वो बता सकते हैं, ठीक है, कि ये आउटसाइड द न्यूक्लियस होएँगे या इनसाइड द न्यूक्लियस होएगा। अब हम उसके बाद अगर आपने और पॉइंट ऑफ डिफरेंस बताने हैं कि इनमें क्या-क्या पॉइंट ऑफ डिफरेंस होता है, तो यहाँ पे अगर हम इनका मास देखेंगे ना तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो मास होता है वन एटॉमिक मास यूनिट के इक्वल होता है, और इनका जो मास होता है ना नेग्लिजिबल होता है। इलेक्ट्रॉन का मास है वो नेग्लिजिबल होता है। अगर क्वेश्चन आएगा ना तो ये one by eighteen hundred times होता है मास ऑफ प्रोटॉन के। तो ये क्या होता है, देखो प्रोटॉन का वन एटॉमिक मास यूनिट है और इसका भी वन एटीन हंड्रेड है ना, उसके one by eighteen hundred means इसका हम जब एटीन हंड्रेड से हम डिवाइड करेंगे ना तो उतना मास होता है इलेक्ट्रॉन का, तो इसका मास है वो नेग्लिजिबल होता है। तो ये कुछ पॉइंट ऑफ डिफरेंस थे। तो यहाँ से तो देखो क्वेश्चन नहीं बनना चाहिए, फिर भी क्या पता चलता है कि बन जाए। उसके बाद देखो क्या है, limitation of J J Thomson model of atom. अब यहाँ से लिमिटेशन पूछी जा सकती है, लेकिन मेरे पास ऑप्शन बनाने का टाइम नहीं था तो इसलिए मैं ऑप्शन नहीं बना पाई, अदरवाइज मैं ऑप्शन करके बता देती, लेकिन आपको तो समझने से मतलब है ना, ऑप्शन का ही क्या ही करना है, बस आपने अपने अकॉर्डिंग इसका आंसर दे के देखना, अगर पता चल पाता तो अच्छी बात है। तो देखो पहले जे जे थॉम्सन ने क्या जे जे थॉम्सन ने अपने मॉडल में क्या बोला था, जे जे थॉम्सन का मॉडल है वो किससे कंबाइन, किससे कंपेयर किया था कि वाटरमेलन से किया था, कि जो वाटरमेलन है ना उसमें जो भी रेड पार्ट होएगा, जो एडिबल पार्ट होता है जिसको हम खाते हैं, उसको तो उन्होंने क्या बोला था कि ये क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। और उसके बाद क्या बोला था उन्होंने कि उसके अंदर क्या होंगे, बीज होते हैं ना, जो सीड्स होते हैं वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं जो उसमें धंसे होते हैं। ये चीज किसने बोली थी, जे जे थॉम्सन ने बोली थी। लेकिन अगर इसके बाद हम किस पे जाएं, रदरफोर्ड मॉडल पे जाएं, तो उसके बाद जब उसकी ऑब्जर्वेशन देखी तो हमने क्या देखा कि जो टोटल पॉजिटिव चार्ज है ना वो तो न्यूक्लियस में है, और इसने क्या बोला था कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो तो पूरे एटम में है। तो यही इसकी क्या थी, लिमिटेशन थी। तो इसकी लिमिटेशन क्या थी कि इसने बता दिया कि जो पॉजिटिव चार्ज है ना वो पूरे उसमें होएगा, एटम में डिस्ट्रीब्यूट होएगा ओवरऑल। लेकिन इससे नेक्स्ट जो मॉडल आया ना इसकी लिमिटेशन ये रही, तभी तो रदरफोर्ड मॉडल आया था। तो इसकी लिमिटेशन क्या रहेगी, इसकी लिमिटेशन यही रहेगी कि इसने क्या बोला कि जो पॉजिटिव चार्ज है ना वो क्या होगा, ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूट होगा एटम में। तो यही इसकी क्या थी, ब्यूट होगा, लेकिन वो क्या था, ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहा था। और जो इलेक्ट्रॉन है वो भी क्या हो रहे थे, आउटर शेल में रिवॉल्व हो रहे थे। इसने बोला कि पॉजिटिव चार्ज में धंसे होते हैं। तो दो लिमिटेशन यहाँ से आप इसकी बता सकते हो। पहली बात तो ना तो पॉजिटिव चार्ज है वो एटम में डिस्ट्रीब्यूट होगा, वो तो केवल न्यूक्लियस में होगा। उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन इसने बोला कि वो इसमें पॉजिटिव चार्ज में एम्बेडेड होंगे, धंसे हुए होंगे, ना वो होंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो वो क्या होते हैं, आउटर मोस्ट शेल में रिवॉल्व कर रहे होते हैं। तो इन दोनों में से एक भी नहीं, ये वाली जो लिमिटेशन रहेंगी किसकी, जे जे थॉम्सन की। तो ये भी हो गया। उसके बाद लिमिटेशन किसकी बतानी है, रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम की बतानी है। तो अगर आपने रदरफोर्ड मॉडल पढ़ा है तो वहां से आप इसकी बता पाओगे। तो देखो रदरफोर्ड ने क्या बोला था कि ठीक है भाई पॉजिटिव चार्ज है न्यूक्लियस में, ठीक है, तो जो मोस्टली जो पॉजिटिव चार्ज <clears throat> जो सारा पॉजिटिव चार्ज होता है ना वो किसमें होता है, न्यूक्लियस में होता है। और उन्होंने सेकंड चीज बोली थी कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो वैलेंस शेल में रिवॉल्व कर रहे होते हैं, ये वाली चीज बोली थी रदरफोर्ड ने, ठीक है। तो अब देखो <clears throat> इसने एनर्जी का कोई कॉन्सेप्ट है रदरफोर्ड ने वो नहीं बताया। अब जो एनर्जी, जो इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास हैं वो रिवॉल्व करेंगे, रिवॉल्व करेंगे तो क्या होगा, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा तो वो एनर्जी को रेडिएट करेंगे, रेडिएट करेंगे, रेडिएट करेंगे एनर्जी को, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो सारी एनर्जी लूज करके क्या हो जाएंगे, फॉल ऑन न्यूक्लियस। तो ये वाली चीज तो फिर रदरफोर्ड एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि ऐसा क्या होता है, तो इसीलिए यही इसकी लिमिटेशन बन के आई थी कि जो इलेक्ट्रॉन है वो ये चीज सही है कि वो आउटर मोस्ट शेल में घूमते हैं, लेकिन अगर घूमेंगे तो वहां से कुछ अमाउंट एक्सेलरेशन भी प्रोड्यूस होगा, एक्सेलरेशन हुआ तो उसकी वजह से एनर्जी का रेडिएशन होएगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि वो न्यूक्लियस पे फॉल हो जाएंगे। तो इस वाली चीज को रदरफोर्ड है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया और यही इसकी क्या लिमिटेशन थी। उसके बाद जो नेक्स्ट मॉडल आया था वो था नील बोहर का मॉडल ऑफ एटम। तो ये था प्रॉपर्टी हो गई, जे जे थॉम्सन की लिमिटेशन हो गई, रदरफोर्ड की लिमिटेशन हो गई। नेक्स्ट था हमारे पास क्या, बोहर्स मॉडल ऑफ एटम। तो देखो Bohr's of model of atom में क्या था, बोहर्स मॉडल ऑफ एटम में यही था कि यहाँ से क्या होता है, ठीक है पॉजिटिव चार्ज होता है वो न्यूक्लियस में होएगा। इन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन्स है ना वो रिवॉल्व होते हैं, उन, इन्होंने सेल का नाम दिया था। तो जो फर्स्ट शेल थी वो थी के शेल, उसके बाद एल शेल, उसके बाद एम शेल और देन एन शेल। तो के एल एम एन, तो ये चार सेल इन्होंने दी थी। और यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है ना वो किस फॉर्मूले से डाले जाते हैं, टू एन स्क्वायर से डाले जाते हैं। कैसे टू एन स्क्वायर से, अगर एन की वैल्यू एक रहेगी तो के शेल होएगी हमारे पास, एन की वैल्यू टू रहेगी तो एल शेल रहेगी, और एन की वैल्यू थ्री रहेगी तो एम शेल रहेगी, और एन की वैल्यू फोर रहेगी तो एन शेल रहेगी। तो जब हमने यहाँ पे डाला कि वन की वैल्यू डाली तो के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हुए, टू हुए। अब एन की वैल्यू को टू डालेंगे तो टू टू जा फोर, टू जा एट, तो यहाँ पे एट हो गए। उसके बाद टू टू थ्री, टू फोर और टू टू जा फोर, टू जा एट और टू क्या हो गए, सिक्सटीन हो गए। थ्री है तो क्या हो गए, सिक्सटीन हो गए। अब यहाँ पे जब एन शेल आई तो यहाँ पे क्या होगा, टू की फोर हो तो क्या हो जाएंगे, यहाँ पे थर्टी टू हो जाएंगे।
ठीक है, और उसके बाद इन्होंने क्या बोला था कि जो भी आपकी वैलेंस शेल होएगी ना उसमें आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन कितने होएँगे, 8 होएँगे। तो ये वाला कॉन्सेप्ट किसने दिया था, बोहर्स मॉडल ऑफ एटम ने दिया था। तो यही चीज यहाँ पे हमसे पूछी गई है। ठीक है, तो यही चीज हमसे पूछी गई है। उसके बाद देखो क्या है, compare all proposed model of an atom given in this chapter. तो ये वाली चीज आप अपने आप से कर सकते हो क्योंकि हमने यहाँ पे मॉडल देख ली है। अब अगर आपने देखना है कि कौन से मॉडल में क्या था तो वो आप चैप्टर की वीडियो देख सकते हो। यहाँ पे हम अगर पूरा एक्सप्लेन करेंगे तो ये वाली वीडियो भी उतनी लंबी हो जाएगी, जो चीज पहले पढ़ चुके ना वो यहाँ पे नहीं करेंगे। देखो, summarize the rules for writing distribution of electron in various cells for eight, first 18 electrons। तो हमें बताना है कि जो फर्स्ट 18 इलेक्ट्रॉन होते हैं ना तो उनके लिए हम कैसे इलेक्ट्रॉन्स हैं करेंगे। तो ये हमने अभी देखा है कि कहाँ से देखेंगे हम, टू एन स्क्वायर फॉर्मूला से देखेंगे। के एल एम एन फोर शेल रहेगी, के के लिए एन की वैल्यू 1 रहेगी, एल के लिए एन की वैल्यू 2 रहेगी, एम के लिए 3 रहेगी और एन के लिए 4 रहेगी। तो ऐसे एन की वैल्यूज को डाल के हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फिलअप करेंगे। दूसरा ये रहेगा कि वैलेंस जो शेल रहेगी ना उसमें 8 इलेक्ट्रॉन रहेंगे। तो सेकंड कंडीशन ये रहेगी। तो क्वेश्चन 6 का आंसर हो जाएगा कि पहले टू एन स्क्वायर फॉर्मूला से रखेंगे, उसके बाद वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, 8 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। उसके बाद देखो define valency by taking example of silicon and oxygen. तो सिलिकॉन और ऑक्सीजन का एग्जाम्पल लेके आपने वैलेंसी बतानी है। तो देखो सिलिकॉन है, इसका एटॉमिक नंबर होता है 14, तो कैसे लिखते हैं हम 2 8 4। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या होता है, स्टेबिलिटी के लिए या क्या ये क्या करेगा, या तो 4 इलेक्ट्रॉन दे दे या तो 4 इलेक्ट्रॉन ले ले। तो यहाँ से देखो वैलेंसी क्या होती है कि स्टेबिलिटी के लिए आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन लेने के लिए उसे कितने इलेक्ट्रॉन देने पड़े या लेने पड़े, उसी को हम उसकी वैलेंसी बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, सिलिकॉन की वैलेंसी 4 हो जाएगी, चाहे ये 4 ले या दे, ये तो इक्वल बात है ना, ये हम पढ़ के आए थे कार्बन एंड कंपाउंड में, क्लास टेंथ की जो यूनिट थी वहां पे पढ़ के आए थे। तो इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी 4। उसके बाद सेकंड है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना है 8 है, तो 2 और 6। तो अब देखो 2 और 6 है, अब यहाँ पे देखो दो कंडीशन हो जाती है कि एक तो यहाँ से माइनस सिक्स हो और एक यहाँ से प्लस के 2 हो। ठीक है, तो अब माइनस सिक्स होएँगे ना, तो अब 6 इलेक्ट्रॉन को हटाना इतनी आसान बात नहीं है, तो ये क्या करेगा, 2 इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो इसकी वैलेंसी क्या होती है, 2 होती है, 2 इलेक्ट्रॉन लेगा तो क्या आएगा, नेगेटिव साइन आता, तो इसकी जो वैलेंसी होती है ऑक्सीजन की माइनस टू हो जाती है। तो बस यही चीज आपने बतानी थी, यही चीज आप ऑप्शन में देके पूछ सकते हैं। तो जी कम से कम जो यहाँ से क्वेश्चन आएँगे ना वो आपके लिए नहीं होने चाहिए, हो जाएगा। उसके बाद ये वैलेंसी वाला हो गया। उसके बाद देखो 8 question, explain with examples atomic नंबर, मास नंबर क्या होगा, आइसोटोप क्या होगा, आइसोबार क्या होगा, और उसके यूज बताने हैं कि एटॉमिक नंबर, मास नंबर क्या होता है, आइसोटोप क्या होते हैं, आइसोबार क्या होते हैं, और इनके यूजेज आपने बताने हैं कि इनके यूजेज क्या रहेंगे। तो देखो एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर को हम किससे दिखाएंगे? एटॉमिक नंबर क्या होता है, जितने नंबर ऑफ एटॉमिक नंबर किसके इक्वल होगा, जितने आपके पास क्या होंगे, प्रोटॉन होंगे, वो किस उतने ही आपके पास क्या होगा, एटॉमिक नंबर होगा। एटॉमिक नंबर से आप प्रोटॉन का पता लगा सकते हो, और अगर प्रोटॉन का पता है तो वहां से आप एटॉमिक नंबर का पता लगा सकते हो। उसके बाद क्या है, देखो मास नंबर। तो मास नंबर कैसे निकालते हैं हम, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से। तो अगर आपको प्रोटॉन का पता है, न्यूट्रॉन का पता है, तो उनको हम ऐड करेंगे तो वहां से हमारे पास क्या आ जाएगा, मास नंबर आ जाएगा। उसके बाद है आइसोटोप्स। आइसोटोप्स की कंडीशन क्या थी हमारे पास, आइसोटोप्स की कंडीशन थी कि जहां पे क्या होगा, सेम एटॉमिक नंबर होएगा और डिफरेंट मास नंबर होएगा। सेम एटॉमिक नंबर और डिफरेंट मास नंबर आएगा, तो वो क्या थे हमारे पास, आइसोटोप्स थे। अगर हमने एग्जांपल देखना है तो ये था ना, हाइड्रोजन के आइसोटोप थे, जैसे वन एच वन था, वन एच टू था, वन एच थ्री था। ये हाइड्रोजन है, ये ड्यूटेरियम है, ये ट्रिटियम है, ड्यूटेरियम ट्रिटियम। और उसके बाद आइसोबार का कॉन्सेप्ट आता है। आइसोबार इसका जस्ट अपोजिट होता है, जहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट एटॉमिक नंबर होएगा और सेम मास नंबर आएगा, different atomic number same mass number, ठीक है, different atomic number same mass number, ऐसा कैसे पॉसिबल है? देखो जैसे आर्गन और कैल्शियम का एग्जांपल अगर हम लें, आर्गन का एटॉमिक नंबर 18 होता है और इसका जो मास होता है वो 40 होता है, कैल्शियम का 20 होता है तो भी 40, तो मास नंबर सेम है और यहाँ से एटॉमिक नंबर डिफरेंट है। अब यहाँ से अगर आपसे पूछ ले कोई कि हमें प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन बता, बताओ कितने होंगे, तो आपने सबसे पहले कैसे बताओगे, आप एटॉमिक नंबर देखो, एटॉमिक नंबर हमने देख लिया, ठीक है, उसके बाद एटॉमिक नंबर हमने देखा यहाँ पे कितना है, 18 है, तो इतने ही इसमें क्या होंगे, प्रोटॉन होंगे, 18 ही इसमें क्या होंगे, प्रोटॉन होंगे। अब हमारा एटम कब स्टेबल होगा, जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे, means proton means positive charge, उतना ही वहां पे नेगेटिव चार्ज होगा, तब हमारे पास एटम है वो स्टेबल होएगा। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन भी कितने हो जाएंगे, 18, 18 प्रोटॉन है, 18 इलेक्ट्रॉन है, और इसका मास कितना है हमारे पास, 40 है। देखो मास अगर 40 है तो मास किसके इक्वल होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के इक्वल होता है। मास यहाँ पे 40 दिए गए हैं, प्रोटॉन हमारे पास 18 आ गए, तो यहाँ से हम न्यूट्रॉन निकाल सकते हैं। तो न्यूट्रॉन क्या हो जाएगा, 40 माइनस में 18 हो जाएगा, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये 22 न्यूट्रॉन्स है वहां पे निकल के आ जाएंगे। हाँ, तो 22 न्यूट्रॉन। तो अगर आपसे कोई ऐसे दे के कुछ भी पूछे, एटॉमिक नंबर दे के मास पूछे या न्यूट्रॉन्स पूछे, प्रोटॉन पूछे, इलेक्ट्रॉन पूछे, तो वो आपको निकालना आना चाहिए।
ठीक है, तो ऐसे बस आपने इसको करना था, हो जाएँगे। उसके बाद यूज पूछा गया तो यूज देखो, जो हमारे पास आयोडीन के आइसोटोप होते हैं उनको हम गाइटर में यूज करते हैं, और जो हमारे पास जो यूरेनियम के आइसोटोप होते हैं उनको हम फ्यूल के जैसे यूज करते हैं। तो ये इसके दो यूज हो जाएँगे। उसके बाद है N A plus has completely filled K and shell L shell. तो बताओ होती है या नहीं होती है, यस नो में देके पूछ ले या क्यों होती है। देखो एन ए है हमारे पास, एटॉमिक नंबर 11 है तो 2 8 1 हो जाएगा, और यहाँ पे एन ए प्लस दिया गया है, इसका मतलब क्या है कि 2 और 8 बचेगा, एक इलेक्ट्रॉन को निकाला हुआ है। तो अब हमारे पास के एल एम एन शेल थी, तो यहाँ से टू एन स्क्वायर से फॉर्मूला डाला, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी थी, 1 थी, यहाँ पे 2 थी। तो अब देखो टू इंटू वन ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 2, और सेकंड में डालेंगे तो टू का टू का स्क्वायर, तो टू टू जा फोर टू जा एट, तो सही बात है ना। इसमें एल में 8 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, इसमें टू, ए, टू आ सकते हैं। तो अगर ये न्यूक्लियस है, ये वाली के शेल है तो इसमें 2 आई, नेक्स्ट वाली शेल है जो एल शेल है तो इसमें 8 आई। तो यही चीज यहाँ पे बोली गई है कि एन ए प्लस की क्या हो जाएगी, कंप्लीटली फील्ड है वो के एल शेल हो जाएँगी। तो ऐसे होती है एन ए प्लस की जो शेल कंप्लीटली फील्ड। उसके बाद देखो if bromine atom is available in the form of say two isotopes, अगर ब्रोमीन दो आइसोटोप्स की फॉर्म में है तो हमें बताना है कि एवरेज एटॉमिक मास कितना होगा। तो एवरेज एटॉमिक मास का कॉन्सेप्ट क्या होता है, देखो जैसे हमने बोल यहाँ पे हम आइसोटोप दिखाते हैं ना, तो अगर आपको एवरेज एटॉमिक मास निकालना हो तो कैसे निकालते हैं हम, यहाँ से देखो कि एक एटम का मास कितना है मल्टीप्लाई में उसकी परसेंटेज की वैल्यू कितनी है और डिवाइड बाई 100। ऐसे ही सेकंड वाले एलिमेंट का मास डिवाइड मल्टीप्लाई में परसेंटेज डिवाइड बाई 100। तो यहाँ पे देखो ब्रोमीन दिया गया है, तो ब्रोमीन में एक बार 49.7% है और एक बार fifty point, fifty point three percent है, और एक का मास 79 है और एक का 81 है। तो यहाँ पे यही चीज देखते हैं अब कैसे होगा। पहले का मास कितना था 79 और उसकी जो अबंडेंस थी वो कितनी थी 49.7 और डिवाइड बाई 100। तो ये तो फर्स्ट वाले का हुआ। अब सेकंड वाले का कितना मास प्रेजेंट होएगा, 81 है मास, और उसकी अबंडेंस कितनी है 51.1 है डिवाइड बाई 100। तो जब आप इसको सोल्व करोगे ना तो ये वैल्यू वैल्यू आ जाएगी 80.006 के इक्वल आ जाएगी, अप्रोक्स इसके इक्वल आ जाएगी। तो बस ऐसे आप इसको मास निकालना, बस यही देखना आपने, क्या देखना आपने कि एक का मास है उसकी परसेंटेज कितनी है, प्लस में सेकंड जो मास रहेगा उसकी परसेंटेज कितनी है, उन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या होएगा, एवरेज एटॉमिक मास है वो आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारे पास एवरेज एटॉमिक मास। उसके बाद क्वेश्चन 11 देखो, अब यहाँ पे हमें एवरेज एटॉमिक मास है वो पहले से ही गिवन है और हमें इनकी परसेंटेज बतानी है सैंपल में कितनी होएगी। तो ये जस्ट उसका अपोजिट है। देखो न्यूमेरिकल के टाइप में इसको आने की पॉसिबिलिटी बन सकती है ना, तो अगर यहाँ से आ जाए तो आपका लीव नहीं होना चाहिए, इसकी श्योरिटी आपने रखनी है। अब की बार हमको, हमने क्या देखा कि एवरेज मास क्या होता है कि यहाँ पे हम मास लिखते हैं एम वन और यहाँ पे उसकी परसेंटेज जितनी भी है वो डिवाइड बाई 100, ऐसे ही करते हैं ना। उसके बाद सेकंड में करते हैं कि एम टू, उसके बाद उसकी परसेंटेज कितनी होगी 100। तो यहाँ से हमारे पास एवरेज मास कितना गिवन है सिक्सटी, सिक्सटीन पॉइंट टू, और फर्स्ट वाले का मास कितना है सिक्सटीन है, ठीक है। और यहाँ पे देखो परसेंटेज अभी निकालेंगे हंड्रेड और प्लस में एम टू मास कितना है एटीन, डिवाइड में परसेंटेज यहाँ पे कितनी हमें नहीं पता, डिवाइड बाई हंड्रेड। तो ये चीज हमने देख ली। अब देखो अगर हमने इसकी परसेंटेज मान ली कि जो हमारे पास सिक्सटीन वाला आइसोटोप है उसकी परसेंटेज एक्स मान ली, तो एटीन वाले की कितनी हो जाएगी, हंड्रेड माइनस एक्स हो जाएगी, है ना। अब हमने पहले वाले की एक्स परसेंटेज मानी है, टोटल तो दोनों की सम मिला के हंड्रेड परसेंट होएगा। पहले वाले की हमने एक्स परसेंट मानी तो सेकंड वाले की क्या हो जाएगी, हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट हो जाएगी। तो यही चीज हम यहाँ पे डाल देंगे कि हमने इसकी एक्स मानी है तो ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस एक्स। अब आपने इसको सोल्व करना है, तो ये वाला जो हंड्रेड है इसका दोनों के नीचे है ना, तो एलसीएम लेके उधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा six one six two zero और यहाँ से सिक्सटीन एक्स और इसके अंदर मल्टीप्लाई हुई तो एटीन हंड्रेड और माइनस के एटीन एक्स, ठीक है। उसके बाद देखो ये हो जाएगा सिक्सटीन टू जीरो और यहाँ पे ये इधर आया तो एटीन हंड्रेड माइनस का और ये माइनस के टू एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस के वन एटी माइनस के टू एक्स, तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी one eighty by two ninety. तो एक की परसेंटेज कितनी है, एक्स थी ना, तो सिक्सटीन वाले की हमने एक्स मानी थी, तो एक्स की कितनी वैल्यू आई नाइन्टी परसेंट, तो इसकी क्या आ जाएगी हंड्रेड माइनस में नाइन्टी परसेंट, तो ये हो जाएगा टेन परसेंट। तो ऑक्सी-, ऑक्सीजन के केस में क्या होता है, सिक्सटीन वाला ऑक्सीजन नहीं दिया ना यहाँ पे, तो एक्स दिया ना, तो यहाँ पे कौन सा अबंडेंट हुआ है, तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला अबंडेंट हुआ है, ठीक है। तो बस यही चीज आपने बतानी थी। एवरेज मास से हम परसेंटेज निकाल सकते हैं और परसेंटेज से आप एवरेज मास निकाल सकते हो, तो ये चीज आपको आनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट देखो, if Z is equal to three what would be the valency of element and also name the element. तो देखो Z is equal to three है तो हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, तो यहाँ पे एलिमेंट क्या होगा, लिथियम होगा। अब लिथियम एटॉमिक नंबर कितना होता है, थ्री होता है। तो कैसे करते हैं हम डिस्ट्रीब्यूशन, टू लिखते, पहली शेल में कितने आते हैं, टू इलेक्ट्रॉन देन वन। तो हम क्या चाहते हैं कि हमारी जो शेल है ना, वैलेंस शेल है, वो सही से फील हो या तो उसमें टू इलेक्ट्रॉन हो या तो एट हो। तो अब यहाँ से पॉसिबिलिटी क्या रहेगी कि इसको एक इलेक्ट्रॉन को हम हटा दें, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन बच जाए, तो एक इलेक्ट्रॉन को दिया तो एल आई प्लस के जैसे एग्जिस्ट होगा, तो वैलेंसी कितना हुई, प्लस वन। तो यहाँ पे यही चीज आपको बतानी थी। देखो ऑप्शन दे देंगे ना, लिथियम होएगा, बेरिलियम होएगा, बोरोन होएगा, जो भी चीज है वो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग दे देंगे। या तो लिथियम लिथियम करके एक बार वैलेंसी वन लिख देंगे, एक बार वैलेंसी टू लिख देंगे, तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो देखो वैलेंसी क्या हो जाएगी यहाँ पे वन और एलिमेंट हमारे पास हो गया लिथियम। उसके बाद देखो composition of the nuclei of two X and Y are this, तो हमें बताना मास नंबर हमें बताना है और इनके बीच में बतानी है कि क्या रिलेशन रहेगी दोनों स्पीसीज के बीच में। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है ना, देखो यहाँ पे हमें पता है कि हम मास कैसे बता सकते हैं। देखो दोनों में प्रोटॉन कितने हैं, सिक्स सिक्स हैं, तो मीन्स क्या एटॉमिक नंबर तो दोनों का सेम रहा है, देखो है ना, इसमें भी सिक्स है और इसमें भी सिक्स है, तो सिक्स सिक्स सेम रहे ना। प्रोटॉन एक्स में भी सिक्स है, वाई में भी सिक्स है, और प्रोटॉन ही क्या होता है उसका एटॉमिक नंबर होता है। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि एटॉमिक नंबर सेम है। अगर एटॉमिक नंबर सेम है तो हमें पता चल गया कि ये क्या हो जाएंगे, आइसोटोप हो जाएंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको मास नंबर इसका निकाल के दिखाती हूँ।
मास क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। तो यहाँ से एक्स वाले के हमने प्रोटॉन न्यूट्रॉन जोड़े तो ये क्या हो जाएगा 12, और इनके जोड़े तो ये हो जाएँगे 14। तो ये 12 है, ये 14 है, और दोनों का एटॉमिक नंबर है वो सेम है क्योंकि प्रोटॉन सेम है। तो यहाँ से ये क्या हो जाएँगे, आइसोटोप्स हो जाएँगे। और मास नंबर क्या होगा, एक का 12 और एक का 14, और दोनों क्या हो जाएँगे, आइसोटोप है वो हो जाएँगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखो, फोर ऑफ द, हमें बताना ट्रू और फॉल्स में से बताना कि ट्रू किसका रहेगा और फॉल्स किसका रहेगा। J J Thomson propose that the nucleus of an atom contain only nucleus nucleons. तो जे जे थॉम्सन ने ये बताई थी क्या न्यूक्लियो, न्यूक्लियस में न्यूक्लियॉन होंगे, नहीं, जे जे थॉम्सन ने तो एक ही चीज बताई थी कि पॉजिटिव चार्ज है वो ऑल अराउंड होगा और उसमें इलेक्ट्रॉन्स है वो एम्बेडेड होंगे। तो ये चीज क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। फर्स्ट का क्या आ जाएगा, false. A neutron is formed by electron and a proton combining together, therefore it is neutral. जो न्यूट्रॉन है ना वो इसीलिए न्यूट्रल होता है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन मिलके बनाते हैं, नहीं न्यूट्रल होता है ये बात सही है कि लेकिन इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन अलग स्पीसीज है, न्यूट्रॉन अलग है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन मिलके कभी भी न्यूट्रॉन है वो नहीं बनाती। तो ये भी चीज क्या हो जाएगी, false. The mass of an electron is one by thousand times that of proton. तो ये बात सही है, वहां पे हमने 1800 टाइम्स देखा था, तो ये तो अप्रोक्सी है, तो ये क्या हो जाएगा, true. An isotope of iodine is used for making tincture iodine which is used as medicine. तो टिंचर जो आयोडीन है वो मेडिसिन के जैसे यूज होता है, लेकिन ये आयोडीन आइसोटोप है वो आयोडीन का नहीं होता, तो इसलिए हमारा ये भी गलत हो जाएगा, क्या हो जाएगा, फॉल्स। तो हमारे ऐसे हो जाएंगे। उसके बाद देखो, Rutherford alpha particle scattering experiment was responsible for the discovery of. जो रदरफोर्ड का अल्फा पार्टिकल एक्सपेरिमेंट था वो किसकी डिस्कवरी के लिए माना गया था, ठीक है। तो न्यूक्लियस के लिए, प्रोटॉन के लिए, इलेक्ट्रॉन के लिए, न्यूट्रॉन के लिए। अगर आपने पढ़ के आए हो तो आप बता देंगे ना वहां से क्या था कि एक रे है जैसे जा रही थी ना वैसे ही आ रही थी, वो किसकी वजह से था, पॉजिटिव चार्ज की वजह से था। इसका मतलब क्या था कि जो टोटल पॉजिटिव चार्ज है वो किसमें है, न्यूक्लियस में है। तो ये डिस्कवरी किसने दी थी, इसकी रदरफोर्ड ने क्या बताया था कि जो न्यूक्लियस है ना सारा पॉजिटिव, जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो न्यूक्लियस में ही होता है, तो आपका ऑप्शन ही सही हो जाएगा। आइसोटोप्स हो तो क्या होंगे, अगर आइसोटोप हमने क्या देखा था कि सेम एटॉमिक नंबर होएगा और डिफरेंट मास नंबर होएगा, जैसे हमारे हाइड्रोजन के थे, ठीक है। तो सेम फिजिकल प्रॉपर्टी, आइसोटोप्स होंगे तो उनकी प्रॉपर्टी है वो सेम नहीं होगी, क्योंकि मास के अकॉर्डिंग ही जो बॉइलिंग पॉइंट सारी चीजें वेरी करेंगी। डिफरेंट केमिकल प्रॉपर्टीज नहीं, केमिकल प्रॉपर्टीज है आइसोटोप की क्या रहती है, सेम रहती है। उसके बाद डिफरेंट एटॉमिक नंबर, तो आइसोटोप्स की कंडीशन ही यही होती है कि सेम एटॉमिक नंबर रहेगा, तो ये भी चीज गलत है। अब यहाँ से देखो डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की अलग अलग नंबर के न्यूट्रॉन होते हैं। जैसे आइसोटोप का हमने एग्जाम्पल लिया तो ये है वन एच वन, ये है वन एच टू और ये है वन एच थ्री। तो यहाँ से हम न्यूट्रॉन हम निकाल लेंगे, तो कैसे निकालते हैं न्यूट्रॉन, देखो मास किसके इक्वल होता है, पी प्लस एन के इक्वल। अगर यहाँ से हमें न्यूट्रॉन निकालने हैं तो क्या हो जाएगी, मास माइनस में प्रोटॉन, तो मास माइनस में प्रोटॉन है हो जाएगा। अब मास यहाँ पे वन है और प्रोटॉन यहाँ पे वन है, तो इसका क्या हो जाएंगे न्यूट्रॉन जीरो। यहाँ पे मास वन है, मास टू है और प्रोटॉन है, एटॉमिक नंबर तो वन ही है तो वन हो जाएंगे, तो वन हो जाएगा। यहाँ पे थ्री माइनस वन करेंगे तो टू, तो न्यूट्रॉन्स है वो डिफरेंट रहेंगे, तो ये हमारा ऑप्शन थ्री है वो सही हो जाएगा। उसके बाद देखो number of valence electron in Cl negative ion, तो सीएल नेगेटिव आयन में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो सीएल क्या होता है two eight seven, Cl negative है तो इसने एक इलेक्ट्रॉन और ले लिया, टू एट एट हो जाएगा, तो कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे एट, तो आपका ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा। उसके बाद Question फोर्टीन देखो, फॉर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये तो हो ही चुका ना, हमने मैं, मैंने वापस से लगा दिया ये पेज, यहाँ तक हो चुका ना सीएल, यहाँ तक हो चुका। अब देखो which one of following is correct electronic configuration of sodium, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है एन ए इलेवन होता है, तो ये क्या हो जाएगा टू एट वन हो जाएगा, है ना, टू एट वन हो जाएगा। तो सोडियम देखो हमें बताना है, क्या बताना, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो टू एट वन ही बताना, तो हमारा डी हो जाएगा। अब देखो इस टेबल में से तीन मैं आपको समझाऊंगी, तीन आपने खुद करने हैं, तो फिर तभी पता चलेगा आपको आए हैं या नहीं आए हैं, अदरवाइज मैं समझाती जाऊंगी और आपको करके नहीं देखोगे तो पता ही नहीं चलेगा फिर आपको आए हैं या नहीं आए हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखो एटॉमिक नंबर नौ गिवन है और न्यूट्रॉन है वो टेन गिवन है, तो हमने देखा था ना कि जो मास नंबर होता है वो कितना होता है, प्रोटॉन प्लस में न्यूट्रॉन, और प्रोटॉन कितने होते हैं जो भी उसका एटॉमिक नंबर होता है। तो यहाँ पे एटॉमिक नंबर नाइन है, तो यहाँ पे प्रोटॉन भी कितने हो जाएंगे नाइन, और न्यूट्रॉन कितने गिवन है टेन गिवन है, तो यहाँ से मास नंबर कितना हो जाएगा नाइनटीन, तो यहाँ से हमने यहाँ पे लिख दिया कि क्या आएगा नाइनटीन आएगा। उसके बाद यहाँ से क्या लिखा नंबर ऑफ प्रोटॉन, तो जितने आपका एटॉमिक नंबर होता है उतने ही क्या होते हैं प्रोटॉन होते हैं। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जितने प्रोटॉन होंगे ना उतने ही नंबर ऑफ क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उतने ही क्या होते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि तभी एटम स्टेबल होता है जब टोटल पॉजिटिव चार्ज है वो टोटल नेगेटिव चार्ज के इक्वल होता है, तभी हमारा जो एटम है वो स्टेबल होता है। नेम ऑफ एटॉमिक स्पीसीज, तो हमने बताना कि अगर हमारे पास स्पीसीज का एटॉमिक नंबर नाइन है तो देखो hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, C N O F, तो हमारे पास स्पीसीज क्या हो जाएगी फ्लोरीन, ठीक है, बस यही आपने बतानी थी। उसके बाद देखो एटॉमिक नंबर सिक्सटीन गिवन है, मास नंबर थर्टी टू गिवन है, तो हमें बताने हैं न्यूट्रॉन कितने होंगे, प्रोटॉन कितने होंगे, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे। तो देखो न्यूट्रॉन है, मास नंबर क्या होता है हमारे पास, यहाँ से हमने देखा proton plus neutron, pro, proton plus neutron होता है, और यहाँ से देखो मास नंबर कितना गिवन है थर्टी टू है, और एटॉमिक नंबर उतने ही प्रोटॉन होंगे, तो यहाँ से न्यूट्रॉन कितने आ जाएंगे सिक्सटीन आ जाएंगे। तो न्यूट्रॉन कितने हुए हमारे पास सिक्सटीन, प्रोटॉन कितने हुए सिक्सटीन, और इलेक्ट्रॉन भी कितने हो जाएंगे सिक्सटीन। तो यहाँ पे देखो सिक्सटीन नंबर पे क्या होता है हमारे पास सल्फर होता है। उसके बाद थर्ड देखो क्या एटॉमिक नंबर हमें नहीं पता, प्रोटॉन पता है। अब यहाँ से जितने प्रोटॉन होंगे उतना ही उसका एटॉमिक नंबर हो जाएगा। न्यूट्रॉन क्या होगा, मास नंबर में से हम प्रोटॉन को माइनस करेंगे तो ये भी क्या हो जाएंगे ट्वेल्व, और यहाँ से इलेक्ट्रॉन भी क्या हो जाएंगे ट्वेल्व, और ट्वेल्व नंबर पे हमारा कौन सा होता है, मैग्नीशियम होता है। अब मैंने ये आपको बताई है, ये वाले आप खुद से करके देखना दो, अगर आपको समझ आए हैं तो फिर आप अच्छे से इनको कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी जो यूनिट थी ना, जो थी स्ट्रक्चर ऑफ एटम, वो कंप्लीट होती है। और स्ट्रक्चर ऑफ एटम से एक क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है, एक बार वो भी मैं आपको बताती हूँ। देखो कैसे आता है। वहाँ पे एनर्जी आपको गिवन, एनर्जी का फॉर्मूला होता है thirteen point six Z square by N square. तो एनर्जी है ना वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी एटॉमिक नंबर के। अब आप बोलोगे कि नहीं ये तो क्या है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, लेकिन यहाँ पे देखो नेगेटिव साइन का मीनिंग होता है ना, नेगेटिव दिया गया, तो नेगेटिव में जो चीज छोटी होती है वो बड़ी हो जाती है ना। अब यहाँ से देखो अगर हमारे पास एटॉमिक नंबर वन है तो यहाँ पे वन आएगा, वन आएगा। एटॉमिक नंबर टू है तो यहाँ पे टू आएगा, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव साइन है ना तो ये बड़ा होगा ये छोटा होगा। तो यहाँ पे अगर हाइड्रोजन है, यहाँ पे हीलियम है, तो एनर्जी किसकी ज्यादा हुई, हाइड्रोजन की ज्यादा हुई, हीलियम की छोटी हुई। तो यही चीज यहाँ पे बस बताई गई है, तो यही चीज बताई गई है। तो यहाँ पे बस आपने ध्यान रखना, क्वेश्चन ऐसे आता है कि किसकी एनर्जी ज्यादा होती है, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम। तो जिसका एटॉमिक नंबर सबसे छोटा होता है ना उसकी एनर्जी ज्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव साइन होता है। तो बस चाहिए यही क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पे जो हमारी यूनिट है वो कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.